दोस्तो आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ चार ऐसे बिजनस आइडिया जिनके बारे में शायद आपको पता होगा और हो सकता है आपने कभी ना कभी उनको शुरू करने की सोची होगी लेकिन किसी कारण वस आप शुरू नहीं कर पाए इसलिए आज आपको ये वीडियो देखना पड़ रहा है लेकिन दोस्तो कोई बात नहीं अगर आप इन बिजनस को 2022 में भी शुरू करेंगे तो आपकी जिन्दगी चेंज हो सकती है दोस्तो ट्रस्ट मी अगर दो साल आपने जम की ये बिजनस कर लिए तो आज आप जहां पे हैं वहां से बहु के लिए मैं डेडिकेटिव वीडियो नहीं बनाऊँगा मैं पूरा कोर्स बनाकर इस चैनल के उपर अप्लोड करूँगा जो की कंप्लीटली फ्री ऑफकॉस होगा तो दोस्तो अगर आप चाहते हैं इन चारों में से किसी बिजनस के उपर मैं डीटल में कोर्स बनाऊँ प हाँ दोस्तो आज के टाइम में बहुत सारे लोग यूटूब का बिजनस कर Impact कर ने अच्छा काया बिजनस कर रहे हैं चाहता है और उसके प्रोडक को आप अपने चैनल पर प्रमोट करो तो उसके लिए भी पैसे मिलते हैं लेकिन दोस्तों मैं आपको एक चीज बता दूँ आज के टाइम में मुल्टीपल तरीके जिन से आप पैसे कमा सकते हो उन में से एक तरीका मैं आपको बताता हूं देखि आप इस कंपनी की या किसी भी कंपनी की फ्रेंचाइसी लेना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि हमाई टीम आपको गाइड करे कि कौनसी फ्रेंचाइसी आपके लिए बेस्ट होगी तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको गूगल फॉर्म का लिंक दिया है उसमें जा content writing, translation, किसी भी प्रकार की services अगर आप provide करते हैं और एक साल के अंदर आपके पास 12,000 customers का data आजाते हैं और उन 12,000 में से अगर 2% लोग भी आपके customers बन जाते हैं तो दोस्तों सोचे कितना ज़ादा हो सकता है दोस्तों 12,000 का 2% होता है अगर 500 को आप 12 से डिवाइड करें तो होता है लगबग 21 के आसपास मतलब हर महीने आपको 21 customers मिल सकते हैं अब दोस्तों सोचे आपको कोई service का business है जिसमें आप एक customers है 2-3,000 रुपे भी कमा सकते हैं तो 21 से आपकी income हो जाएगी 42,000 रुपे से लेकर 33,000 रुपे के बीच में दोस्तों conversion का जो ratio में आपको बता रहा हूँ बहुत ही कम बता रहा हूँ 12,000 में से और भी जादा customers आपके convert हो सकते हैं लेकिन हम बहुत ही least पकड़ते हैं 2% तो हर महीने आपको 21 customers मिल सकते हैं जिनसे आप 42,000 से लेकर 63,000 तक कमा सकते हो अब दोस्तों मान लीजे पहले महीने में आपको 21 customer मिले उन में से 10 customer भी अगले महीने आपको वापस बेग करते हैं और आपके बास 21 customer आजाते हैं तो अगले महीने हो जाएगा 31 customers इसी प्रकार दोस्तों जैसे जैसे आप काम करते जाएंगे उतने जादा customers आपके बास आते जाएंगे उतना जादा पैसा आप कमा सकते हैं YouTube पे और भी बहुत सारे तरीके हैं अगर आप सारे तरीके जानना चाहते हैं और चाहते हैं कि YouTube पे कैसे चैनल बनाया जा सकता है, कैसे जाधा स्याधा पैसे कमाया जा सकते हैं, तो दोस्तों, मैं आपको इसमें बहुत जाधा गाइड कर सकता हूँ, अगर आप चाहते हैं, मैं डीटेल में कोर्स बनाऊ, आप कमेंट बॉक्स में लिखके बताएगा, जितने जाधा कमेंट आएगे, उतना ही जल्दी में कोर्स बनाकर इस चैनल के उपर अप्लोड करूँगा, और दोस्तों, मैं आपको इस चीज़ बता दू, वो जो कोर्स होगा, वो हमारे सब्सक्राइबर्स के लिए completely free of cost होगा, तो दोस्तों, कमेंट करना ना भूले, दूसरा बिजनस आइडिया है, ट्रेडिंग करके पैसे कमाना, दूसरा हमारे आसपास में ऐसे बहुत सारे लोग है, जिन्होंने ट्रेडिंग करके बहुत अच्छे पैसे कमाए, इसके लाबा ऐसे भी बहुत सारे लोग है, जिन्होंने ट्रेडिंग करके बहुत सारे पैसे गबा दिये, तो दोस्तो अगर आप trading करके पैसे कमाना चाहते हैं तो मैं आपको एक चीज बोलना चाहूँगा आपको एक चीज बहुत अच्छे से आनी चाहिए जो होता है technical analysis आपको ये पता होना चाहिए कि indicators किस तरीके से perform करते हैं कौन सा indicator क्या indicate करते हैं ये सारी चीज आपको पता होनी चाहिए इसके लाब दोस्तो जो लोग भी अच्छा पैसा कमाते हैं वो लोग एक अच्छे platform को use करते हैं trading करने के लिए अब दोस्तो मान लीजिए आप trading कर रहे हैं और आपने एक trade लिया और आपको लग रहा है कि अभी आपको profit हो चुका आप उस trade को cut करना चाहते हैं लेकिन platform perform नहीं कर रहा है और आप cut नहीं कर पाते तो हो सकता है आपका जो profit है वो loss में convert हो जाए तो आपको एक best platform choose करना चाहिए और दोस्तो अगर आप भी trading करके पैसे कमाना चाहते है तो मैं आपको एक बहुत ही जबर्दस platform suggest करना चाहूँगा उस platform का नाम है Margex दोस्तो मैं आपको बताना चाहूँगा इस platform में आपको 100x leverage मिलता है इसके लावा आप बीना KYC के भी इसके अंदर trade कर सकते हैं दोस्तो मैं आपको बता दूँए एक bitcoin based derivative exchange है जो traders को दुनिया भर के crypto market का access दिलाता है जिससे वो अलग-अलग crypto market में एक ही platform से trade कर सकते हैं चलिए दोस्तों अब मैं आपको margex के कुछ features के बारे में बता देता हूँ दोस्तों सबसे पहले अगर हम इसके UI की बात करें UI का मतलब होता है user interface तो बहुत ही easy to use है इसलिए जो financial bank minutes होते हैं उन्होंने भी इसे nominate किया है इसके लाग दोस्तों इसके 100x derivative leverage की वज़े से आप गिरते वे market और उपर जाते वे market दोनों situation में पैसे कमा सकते हैं इसके लाग दोस्तों आपको बोलना चाहूँगा जितना ज़ादा आप leverage को use करेंगे उतने ही ज़ादा आप पैसे कमा सकते हैं लेकिन उसके साथ सब उतना ही बड़ा risk भी associated होता है इसलिए दोस्तों ट्रेडिंग करते वक्त आपको बहुत ही calculated decision लेना होगा कि कितना leverage आप use करना चाहते हैं इसके लाग दोस्तों आपको बदा दूँँ आपको अपने leverage को shit coin या फिर NFTs में invest करने की जरुवत नहीं है आप directly trading के लिए इसका इस्तमाल कर सकते हैं इसके लाग दोस्तों इस platform के उपर आपको बहुत सारे deposit options मिल जाते हैं जिसके अंदर अगर आप चाहें तो अपना profit भी ले सकते हैं जैसे कि BTC, USDT, ERC, TRC, ETH, USDC, DAI, USDP, TRON, WPTC वगरा वगरा साथ ही दोस्तों आपको coins को swap करने की जरुवत नहीं होगी Margex की तरफ से आपको एक link मिलेगा और आपका जो profit होगा वो भी उसी link में settle हो जाएगा तो आपका जो भी profit होगा वो Ethereum USD के link में settle हो जाएगा इसके लाँ दोस्तों real time trading के दोरान आपकी screen के उपर सारे deal indicators available होगे जैसे कि trading fees, profit and loss, financing वगरा वगरा दोस्तों इसका फायता यह होगा कि आपको trading से ध्यान अटाने की जरुवत नहीं होगी एक ही screen पर आपको सारी चीज़े मिल जाएगी एक ही जगह पर आप सारी चीज़ों को manage कर पाएंगे साथ ही दोस्तों trading के दोरान आप अपने profit margin को भी change कर सकते हैं मान लीजे आपने एक trade लिया 100 रुपेगा और आपने profit margin set किया 120 रुपया और आपको लग रहा है कि market और भी उपर जाने वाला है तो आप अपने profit margin को change कर सकते हैं 130 कर सकते हैं, 1500 कर सकते हैं, 200 कर सकते हैं आप जो भी करना चाहें वो कर सकते हैं देखिए दोस्तों जो दूसरे platform होते हैं वहाँ पर आपको stop loss का option मिलता है मतलब जितना loss उठाने के लिए आप तयार हैं उसको आप set कर सकते हैं लेकिन profit के लिए आपको पूरे time पर trade को देखना पड़ता है जितना profit आपको हो जाता है उसको वहीं पर आपको cut करना पड़ता है लेकिन margex में क्या होता है आपको दोनों option मिलते हैं मतलब आपको take profit का option भी मिलता है और साथी साथ में stop loss को option भी मिलता है तो आपको पूरा time trade लेने के बाद में देखने की जरुवत नहीं है अपना समय बरबात करने की जरुवत नहीं है आप क्या कर सकते हैं simply stop loss लगा दीजे take profit लगा दीजे और उसके बाद में trade को छोड़ दीजे और आपका जो profit होगा वो book हो जाएगा तो दोस्तो take profit बहुत ही important चीजे होती है trading करने वालों के लिए तो दोस्तो अगर आप भी trade करते हैं और आपने take profit लगा दिया तो बार बार आपको trade को देखने की जरुवत नहीं होगी एक बार आपने trade लिया stop loss, take profit लगाया और आपका काम खतम इसके लाव दोस्तों मैं आपको बता दू Margex AI-based technology से बने वे unique MP shield का इस्तमाल करके अपने users को price manipulation से बचाता है इसके लाव दोस्तों Margex के जो assets होते हैं उनकी जो price होती है वो top spot exchanges के बराबर ही होती है तो इनके platform के ओपर 12 liquidity providers है जिनसे आप अपने assets को कभी भी liquidate करवा सकते हो तो दोस्तों इतनी सारी facilities देने के बाद भी Margex दूसरे platform की तुलना में आपसे बहुत ही competitive और reasonable fees चार्ज करता है इसके लाव दोस्तों अगर मैं बात करूँ referral program की तो अगर आप Margex अपने friend, family member या किसी को भी suggest करते हो और वो भी Margex के ओपर trading करता है तो आपको 40% तक का commission मिलेगा और यह 40% तक का commission है वो सबके लिए valid है चलिए दोस्तों आप मैं आपको एक trade करके दिखा देता हूँ सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि मेरे wallet में पैसे कितने है आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरे wallet के अंदर भी हाल फिलाल में 0.014 BTC है और यह लगबग amount है 490 USD का और चलिए दोस्तों आप मैं आपको trade करके दिखा देता हूँ ट्रेट करने के लिए जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे जो चार्ट दिखाई दे रहा है यह पांच मिनट का चार्ट है अगर आप इसको change करना चाहते हैं अपने accordingly तो यहाँ से easily कर सकते हैं देखे मैंने यहाँ पे 30 मिनट का set कर दिया है इसके लागा दोस्तों ऊपर की तरफ आपको multiple options दिये गए हैं तो इन में से किसी में भी आप trade कर सकते हैं तो आप लोगों को दिखाने के लिए मैं Ethereum USD select कर लेता हूँ और उसके बाद में दोस्तों भी हाल फिजाल में मुझे ऐसा लगारा market नीचे की तरफ जाने वाला है तो मैं sale करना चाहता हूँ आप देख सकते हैं नीचे की तरफ red में option दिया गया है जैसे मैंने उसके उपर क्लिक किया आप देख सकते हैं मेरे सामने e-screen आ चुकी है यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा balance दिखाई दे रहा है 490 USD और उसके बाद में दोस्तों नीचे यहाँ पर टालना है कि कितने amount का आप trade लेना चाहते हैं इसके बाद में आप leverage कितना लेना चाहते हैं वो भी आप यहाँ से set कर सकते हैं 5X से लेकर 100X तक का option दिया गया है तो मैं सबसे पहले उपर यहाँ पर 10 कर देता हूं और नीचे leverage सेट करके 60 कर देता हूं उसके बाद में simply मुझे क्लिक करना होगा set sell stop के ओबर और यहाँ पर सारी information दी गई है तो आपको simply क्या करना होगा यहाँ पर एक check box दिया गया है don't show again इस पर क्लिक करना है उसके आप में sale के ओपर क्लिक कर देना है और आप देख सकते हैं स्क्रीन के ओपर यहाँ जो मेरा trade है वो execute हो चुका है सकते हैं और दोस्तो हाल फिलाल में मेरा trade का status आप यहाँ पर देख सकते हैं जो मेरा trade लिया था वो 25-45 पैसे में था देखिन अभी जो market है वो उपर की तरफ गया है तो मुझे यहाँ पर टोड़ा सो loss हुआ है अगर मैं इस trade को बंद करना चाहता हूँ तो देखिए यहाँ पर cross का sign दिया गया है simply उस पर click कर देता हूँ आप देख सकते हैं trade यहाँ पर close हो चुकी है तीसरा business idea है Amazon पर product sale करने का business देखिए दोस्तो Amazon और Flipkart दो ऐसे बहुत बड़े-बड़े platform है जिनके ओपर रोजाना लाखो products भिखते हैं और मैं आपको बता दू हमारे देश में ऐसे बहुत सारे brand है जो Amazon और Flipkart की वज़े से आज बहुत बड़े बन चुके हैं अगर आप internet पर search करेंगे तो आपको बहुत सारे brand के नाम मिल जाएंगे अगर मैं आपको दो-चार नाम बताओं तो उसमें से एक board करके जो company है जो headphone बनाती है वो एक company है इसके लागों दोस्तो मुमाजर, सुगर कॉस्मेटिक और भी ऐसे बहुत सारे brands है जिनों ने Amazon पर अपने product sale करके अपने brand को बहुत बड़ा बना लिया अब दोस्तो वो लोग को ऐसी क्या चीज पता थी जो चीज शायद आपको नहीं पता है जिसकी वज़े से आप उतना बड़ा brand बड़ा नहीं पाएं है देखे दोस्तो मैं आपको एक चीज बताना चाहूँगा सबसे पहले अगर आप Amazon या Flipkart या किसी भी marketplace पर product बेचना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको उनकी psychology को समझना होगा देखे अगर हम Amazon की बात करें और उनकी psychology को समझने के कोशिश करें तो Amazon को exactly चाहिए क्या देखे Amazon को यही चाहिए कि जो भी users उनके platform पर आते हैं उनको अच्छा product मिले ताकि वो बार-बार उनके platform पर आए और जाधा product खरी दें क्योंकि जितने जाधा product बिखेंगे उतना ही Amazon को profit होने वाला है क्योंकि दोस्तो अगर आप Amazon Flipkart या किसी platform के उपर अपने product को sale करते हो तो आपको एक certain percentage उनको देना पड़ता है पर advertisement चला सकते हो और अपने product को promote करके बेज सकते हो अब दोस्तो मान लीचे आपको 2000 रुपे का ad credit मिला और उसका इस्तमाल आपने किया advertisement चलाने के लिए तो उसमें आपके कम से हम 2-4 product बेकी जाएंगे इससे आपका confidence भी बड़ेगा इसके लागा दोस्तो मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहूंगा जब भी आप Amazon के platform पे कुछ भी search करते हैं मान लीचे आपने search किया shoes तो दोस्तो जितने भी result आते हैं उनमें से जो starting के result होते हैं वो वही होते हैं जिन्नोंने पैसे दिये होते हैं जिन्नोंने ad चलवाया होता है इसके लाग दोस्तो मान लीचे आ आपको Amazon की तरफ से मिलता ही है अगर आप चाहते है इस particular business के ओपर मैं detail में course बनाऊं आप लोग को बताऊं तो comment box में लिखके बताएगा जितने जादा comment आएगे उतना ही जल्दी में course बनाखर upload करूँगा इसके लाग दोस्तों आपको बतादू course के अंदर होता क्या है multiple videos हो आप दोस्तों हो सकता है आप में से बहुत साही लोगे पन में ख्याल आ रहा होगा कि हमको तो website बनानी आती है coding करना भी नहीं आता है तो हम website बनाएंगे कैसे तो कोई बात नहीं आप इस वीडियो को देखते रही है आपको समझ में आ जाएगा website कैसे बनाएंगे लेकिन उ सीख सकते है website बनाना और उसके बाद में आप उनको website बना कर देख सकते हैं जिसके लिए आप उनसे certain पैसे चार्ज कर सकते हैं अब आप website बनाना कैसे सीख सकते हैं देखिए अगर आपको coding करनी नहीं आती तो कोई बात दी एक open source platform है एक free platform है जिसका नाम है WordPress आप उसकी WordPress की मदद से खुद का e-commerce platform बनाना चाहता है e-commerce website बनाना चाहता है और दोस्तों आप लोग के लिए उस video का link में इस video का description में दे दूँगा आप वहाँ से जाके चेक कर सकते हैं इसके लावा मैं यहाँ पे i button में भी डाल दूगा यहाँ यहाँ जहां कहीं भी होगा वहाँ i button में भी आपको मिल जाएगा वहाँ से भी आप चेक कर सकते हैं इसके लावा दोस्तों मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूंगा कि जो WordPress का platform में बहुत ही आसान है आपको कोई भी coding करने की जरुवत नहीं पड़ेगी कोई भी पैसा नहीं लगता free of cost में आप website बना सकते है आपको सिर्फ क्या जरुद पड़ेगी एक domain की जरुद पड़ेगी इसके लावा आपको hosting की जरुद पड़ेगी तो जिसके लिए भी आप website बनाने वाले हैं उनको आपको बोलना है कि आपको अपने brand के नाम से एक domain purchase कर लेना है इसके लावा एक अच्छा सा hosting purchase करना है उसक जरुद जरा सोचिए आप इस तरीके का business शुरू करते हैं और हर business man से आप 2000 रुपया, 3000 रुपया, 5000 रुपया, 5000 रुपया चार्ज करते हैं और आपके आसपास में चीतने में हर महीने अगर आप 4-5 लोगी वे website बना देते हैं तो फिर भी आप अच्छे कासे पैसे कमा सकते इसके लगा दोस्तों मैं आपको एक और चीत सजेस्ट करना चाहूंगा, अगर आप इस तरीके का business कर रहे हैं तो आपको अपना खुद का YouTube चैनल भी बनाना चाहिए, जो calculation मैंने आपको first business idea में बताया था कि आपको साल बर में इतने leads मिल सकते हैं, इतने customers मिल सकते हैं, आप दोस्तों मान लीजे, आपके business के लिए भी आपको साड़े बाराजार customer के detail मिल जाते हैं, जिसमें से 2% भी आपके customer बन जाते हैं, तो same calculation आप वही लगा लीजे कि इस business से भी आप महीने का असानी से 42,000 रुपय से लेकर 63,000 रुपया उससे भी जादा आप कमा सकते हैं, तो अगर आप चानते हैं कि मैं आपको पुरा detail में बताऊ, comment box में लिखके बताएगा, जितने जादा comment आएगे, उतरा ही जल्दी मैं course बनाखर upload करूँआ, लेकिन फिर भी दोस्तों आप मान के चलिए, एक से डेड़ बहिना तो लगने वाला है, क्योंकि course के अंदर multiple videos होते हैं उनको बनाना, उनको एडिट करना, जिसमें समय जाता है, तो दोस्तों comment box में लिखके जरूर बताएगा, इसके लाब दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंदा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, और आप लोग के लिए Margex एप्लिकेशन का लिक पे ने इस वीडियो को डि इस वीडियो को साथ